इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Trimegavog 2 Tablet SR एक दवा है जो उच्च रक्त शर्करा यानी कि शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करती है। यह हमारी आंत में भोजन के सरल ग्लूकोज यानी कि शर्करा में टूटने को धीमा करने में मदद करता है, जिससे भोजन के बाद रक्त शर्करा के स्तर में वृद्धि कम हो जाती है। यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरिक्त ग्लूकोज को बाहर निकालने में भी मदद करता है। रक्त शर्करा के स्तर को कम करना मधुमेह के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है। यदि आप स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं तो आप मधुमेह की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की क्षति, आंखों की क्षति, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं। अगर आपको टाइप दो मधुमेह है और आपको पहले से ही हृदय रोग है तो Trimegavog 2 Tablet SR हृदय रोग से मरने के जोखिम को कम करेगा। उचित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य, स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी। आपको इसका उपयोग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारित किया गया है, क्योंकि यह आपके भविष्य के स्वास्थ्य की रक्षा कर रहा है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Trimegavog 2 Tablet SR को खाली पेट लेना है। Trimegavog 2 Tablet SR तीन एंटीडायबिटिक दवाओं का मिश्रण है, ग्लिमेपायराइड, मेटफॉर्मिन और वोग्लिबोज। जब एकल या दोहरी चिकित्सा प्रभावी नहीं होती है तो वे रक्त शर्करा के बेहतर नियंत्रण प्रदान करने के लिए विभिन्न तंत्रों द्वारा काम करते हैं। ग्लिमेपायराइड एक सल्फोनील्यूरिया है जो रक्त शर्करा को कम करने के लिए अग्न्याशय द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाकर काम करता है। मेटफॉर्मिन एक बिगुआनाइड है जो लीवर में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करता है, आंतों से ग्लूकोज के अवशोषण में देरी करता है और इंसुलिन के प्रति शरीर की संवेदनशीलता को बढ़ाता है। वोग्लिबोस एक अल्फा ग्लूकोसिडेस अवरोधक है जो जटिल शर्करा को ग्लूकोज जैसे सरल शर्करा में टूटने से रोकता है। यह भोजन के बाद रक्त शर्करा के स्तर को बहुत उच्च स्तर तक बढ़ने से रोकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।